अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv. दोस्तों अगर bollywood इंडस्ट्री की बात की जाए तो इसमें अनगिनत फेमस एक्टर्स मौजूद हैं। वैसे तो हर हीरो ही अपनी एक अलग लुक और स्टाइल रखता है, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको bollywood के सबसे फेमस एक्टर्स के डुप्लीकेट्स के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। agay devgan। दोस्तों अगर अजय की बात की जाए तो जब ये नए नए bollywood में आए थे तो ये अपनी एक्शन फिल्म्स और सिल्की बालों की वजह से बहुत ज्यादा फेमस हुए थे। अब तो ये काफी बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन जवानी में ये कुछ इस तरह नजर आते थे। ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इसका नाम अजय वर्मा है और इसकी शक्ल agay devgan से 100% मैच करती है। जिस तरह agay devgan जवानी में हुआ करते थे, ये बंदा सेम टू सेम वैसा ही नजर आता है। इसका ताल्लुक इंडिया के इलाके उत्तर प्रदेश से है। ये डुप्लीकेट agay devgan इंटरनेट पर बहुत ही ज्यादा फेमस है। इसके इंस्टाग्राम अकाउंट पर 2,36,000 से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। ये डेली इंस्टाग्राम पर agay devgan की पुरानी मूवीज की कॉपी क्लिप्स बनाकर अपलोड करता है और लोग इसे बहुत ही शौक से देखते भी हैं। अगर आप इसकी वीडियो को पहली दफा देखेंगे तो आप धोखा खा जाएंगे, क्योंकि इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे ये रियल agay devgan हो। वेल, इससे बड़ा इत्तेफाक और भला क्या हो सकता है। salmankhan। दोस्तों पाकिस्तान या इंडिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो salman khan को ना जानता हो। वैसे तो इनकी शक्ल और फिजिक दोनों ही बहुत यूनिक हैं, लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि दुनिया में इनकी एक नहीं बल्कि कई कॉपीज मौजूद हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इसका नाम आइजक सुतारी है। इंटरनेट पर सब इसे जूनियर सलमान के नाम से जानते हैं। ये बंदा salman khan से इतना मिलता जुलता है कि इसे देखकर आप भी धोखा खा जाएंगे। इवन कई दफा तो पब्लिक प्लेसेस में लोग इसे रियल salman khan समझ लेते हैं और इसके साथ फोटो खिंचवाना शुरू हो जाते हैं। आइजक के इंस्टाग्राम अकाउंट पर 1,30,000 से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। ये वहां डेली बेसिस पर salman khan की कॉपी वीडियोस अपलोड करता है। इसके अलावा ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इसका नाम सुशांत खन्ना है। ये भी salman khan का डुप्लीकेट है। इसके टिकटॉक अकाउंट पर 3.4 मिलियन से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। वेल, अगर ये बंदा अपनी मूछ कटवा ले तो बिल्कुल salman khan नजर आना शुरू हो जाएगा, लेकिन मूछों के साथ भी ये सल्लू भाई से कम नहीं लगता। shahrukh khan। दोस्तों इस बात में कोई शक नहीं है कि shahrukh khan इस वक्त इंडिया के सबसे फेमस एक्टर हैं। इनके फैंस ना सिर्फ इंडिया बल्कि पूरी दुनिया में मौजूद हैं। लेकिन क्या आपने कभी shahrukh khan के जुड़वा भाई के बारे में सुना है? वेल, ये जो शख्स आप दिख रहे हैं फर्स्ट ग्लांस में इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे ये रियल shahrukh khan है, लेकिन इसका नाम कादरी इब्राहिम है और ये shahrukh khan की एग्जैक्ट कॉपी है। मजे की बात यह है कि कादरी भाई सिर्फ shahrukh khan की कॉपी ही नहीं बल्कि खुद भी एक स्टार हैं। इनके टिकटॉक पर 1.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं, जबकि इंस्टाग्राम पर 2,78,000 से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। इसके अलावा इनका यूट्यूब पर भी एक चैनल मौजूद है जिस पर 8.5 लाख सब्सक्राइबर्स हैं।
कादरी इब्राहिम इस वक्त एक इंटरनेट सेंसेशन बने हुए हैं क्योंकि इनकी लुक बिल्कुल ऐसी ही है जैसे शाहरुख खान को pathan movie के अंदर दिखाया गया है। इवन इंडिया के कई बड़े न्यूज़ चैनल्स ने इन पर रिपोर्ट्स भी बनाई हैं। इब्राहिम तो जहां भी जाते हैं वहीं पर शाहरुख खान के फैंस जमा हो जाते हैं और इन्हें शाहरुख खान समझ लेते हैं। ये रियली अनबिलीवेबल है। रणबीर कपूर। दोस्तों रणबीर कपूर बॉलीवुड के सबसे गुड लुकिंग और कूल एक्टर्स में से एक हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि कुछ अरसे पहले इंडिया में जुनैद शाह नाम का एक लड़का रहता था जो रणबीर कपूर से 100% मैच होता था। वेल ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इसका ताल्लुक कश्मीर से था। ये एक इंडिपेंडेंट मॉडल था। इसकी शक्ल रणबीर कपूर से इतनी मिलती थी कि 2014 में जब ये इंटरनेट पर वायरल हुआ था तो, तो रणबीर कपूर के वालिद ऋषि कपूर ने बाकायदा इसकी पिक्चर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की थी और सबको दिखाया था कि इनके बेटे रणवीर का एक डुप्लीकेट भी मौजूद है। वेल जुनैद भाई को देखकर कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि ये रणबीर नहीं है बल्कि उनकी कॉपी है। वैसे तो जुनैद भाई को इनकी लुक की वजह से बहुत ही फेम मिला था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक दिन अचानक हार्ट अटैक आने की वजह से इनकी डेथ हो गई थी। रणबीर कपूर के ये डुप्लीकेट अब इस दुनिया में मौजूद नहीं है, लेकिन बहरहाल ऐसे यूनिक इत्तफाक लाखों में सिर्फ एक दफा ही पेश आते हैं। सुनील शेट्टी। दोस्तों वैसे तो सुनील शेट्टी अब काफी बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन किसी दौर में ये बहुत बड़े एक्शन हीरो हुआ करते थे। खैर दुनिया के कई एक्टर्स की तरह सुनील शेट्टी का भी एक डुप्लीकेट मौजूद है जिसका नाम शरीफ हरमानी है। इस भाई साहब की शक्ल सेम सुनील शेट्टी से मिलती है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि हैरानगी की बात यह है कि इस बंदे की आवाज भी बिल्कुल सुनील शेट्टी की तरह लगती है। वेल शरीफ भाई ने अपनी इस डुप्लीकेट लुक की वजह से इंटरनेट पर काफी फेम हासिल किया है। इवन इनके टिकटॉक पर चार लाख से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। जब भी ये कहीं पर जाते हैं तो लोग सुनील शेट्टी की इस कॉपी को देखकर बहुत ही शौक हो जाते हैं। ऊपर से इनकी आवाज भी काफी हद तक बिल्कुल रियल सुनील शेट्टी से मिलती है, तो ये और भी ज्यादा वियर्ड लगते हैं। ये सच में कमाल है।
सर ये बैग मेरा नहीं है।
ये बैग तुम्हारा है, मैंने अपनी आंखों से देखा है।
बकवास है सर। सारा डिपार्टमेंट जानता है कि मुझे इस बैग से कितना नफरत है। ये बैग मेरा नहीं है।
आमिर खान। दोस्तों आमिर खान एक ऐसे बॉलीवुड एक्टर हैं जिन्हें किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो लाखों लोग इन्हें कॉपी करने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इसकी शक्ल तो आमिर खान से इतनी मैच नहीं होती, लेकिन जब ये बंदा आमिर खान के कैरेक्टर में उतरता है तो एग्जैक्ट आमिर खान लगना शुरू हो जाता है। इस बंदे का नाम जॉश दिबाशीष है और इसका ताल्लुक इंडिया से है। जॉश के टिकटॉक अकाउंट पर चौंसठ हजार फॉलोअर्स हैं। ये ज्यादातर पीके बनने की एक्टिंग करता रहता है। इवन इसे कई शोज वगैरह में भी इनवाइट किया गया है जहां ये आमिर खान बना होता है और आमिर खान ने खुद भी इससे मुलाकात की है। इस बंदे को आमिर खान बनने का इतना शौक है कि ये अपने टिकटॉक और यूट्यूब अकाउंट पर पीके की वीडियोस ही अपलोड करता रहता है और लोग इसकी फनी वीडियोस को काफ़ी इंजॉय भी करते हैं, लेकिन फिर भी इसे ज़्यादा फेम नहीं मिल पाया क्योंकि इसकी शक्ल आमिर खान से इतनी ज़्यादा मैच नहीं होती। लेकिन बहरहाल जो भी हो, इस बेचारे ने आमिर खान बनने की पूरी कोशिश की है।
चोरी हुआ और बावड़े तू यहाँ दिल्ली में ढूंढ रहा है। अरे लेकिन वो चोर दिल्ली में आया ना। तो पंद्रह मिनट में इन्वेस्टमेंट डबल।
टाइगर श्रॉफ। दोस्तों अगर आपने छोटी बच्ची हो क्या वाली वीडियो देखी है तो
छोटी बच्ची हो क्या? समझ नहीं आता कि।
तो आप सब टाइगर श्रॉफ को जानते होंगे। ये हीरो अपनी बॉडी और एक्शन की वजह से काफी ज्यादा फेमस है। खैर वैसे तो टाइगर श्रॉफ की शक्ल चूसे हुए आम की तरह लगती है, लेकिन दुनिया में इस जैसे कई और शापर भी मौजूद हैं। फॉर एग्जाम्पल ये जो शख्स आप देख रहे हैं इसका नाम डेविड सहारिया है। इसकी लुक बिल्कुल टाइगर श्रॉफ से मिलती है। इवन ये बंदा टाइगर की तरह बॉडी बिल्डिंग भी करता है। इस बंदे को देखते ही टाइगर श्रॉफ की वाइब्स आना स्टार्ट हो जाती हैं। इसने अपनी इसी लुक की वजह से इंटरनेट पर बहुत ज्यादा फेम भी हासिल किया है। लोग इसे टाइगर श्रॉफ का ट्विन कहते हैं। इसके अलावा ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इसका नाम उमर मोहम्मद है। उमर बिल्कुल ऐसा ही नजर आता है जैसे हीरोपंती मूवी में टाइगर श्रॉफ को दिखाया गया है। वेल उमर भाई के टिकटॉक अकाउंट पर पाँच लाख छब्बीस हजार फॉलोअर्स हैं और ये टाइगर श्रॉफ की वीडियोस अपलोड करता है।
जानबूझ के छोड़ दी। सोचा क्या फायदा ऐसी ट्रेन पकड़ने का।
मोर ओवर तेजस सरान नामी ये शख्स भी बिल्कुल टाइगर श्रॉफ की तरह लगता है। इसकी शक्ल बिल्कुल ऐसी है जैसे हीरोपंती मूवी में टाइगर को दिखाया गया है। इसके टिकटॉक पर पाँच लाख सैंतालीस हजार से ज्यादा फॉलोअर्स हैं और ये भी टाइगर श्रॉफ बनने की कोशिश करता है।
अब यार मुंबई वाले कुछ ऐसे होते हैं, कई काम एक साथ कर लेते हैं।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।